साहसी हाथी और दयालू चुहा एक समय की बात है घने जंगल के बीचों बीच एली नाम का एक कोमल हाथी रहता था वह अपने दयालू हृदय और सौमय व्यवहार के लिए दूर दूर तक जानी जाती थी एली हर दिन जंगल में घूमती जहां भी जाती खुशिया फैलाती एक दिन जब एली जंगल में टहल रही थी उसने मदद के लिए हलकी सी चीक सुनी आबास का पीछा करते हुए उसने एक गिरी हुई शाखा के नीचे फन से एक छोटे चुहे को पाया बिना किसी हिचकी चाहट के एली ने शाखा को उठाने और चुहे को मुक्त करने के अपनी शक्तिशाली सूंड का उपयोग किया एली की दयालुता के लिए आभारी होकर चुहे ने अपना परिचय मिया के रूप में दिया और किसी दिन एहसान चुकाने का वादा किया एली मुस्कुराई और इसके बारे में ज्यादा न सोचते हुए अपने रास्ते चली ग गई जब उसने देखा कि एक भयंकर बाग उसकी ओर आ रहा है और हमला करने के लिए तयार है घबराहट में एली ने भागने की कोशिश की लेकिन उसके पैरों में सीसा जैसा लगा जैसे ही बाग जपट्टा मारने वाला था मिया चुहा कहीं से प्रकट हो गया वह बिजली की गती से बाग की ओर बढ़ी और उसकी पूंच को कुतर दिया आश्चर यचकित और चौका बाग ने जोर से चिलाया और जंगल में भाग गया एली मिया की बहादुरी से चकित रह गई और उसने उसकी जान बचाने के लिए उसे बहुत-बहुत धन्यवाद दिया उस दि की मदद करते थे और जहां भी जाते थे दयालुता फैलाते थे कहानी की सीख यह है कि दयालुता की कोई सीमा नहीं होती और दयालुता का सबसे छोटा कार्य भी किसी के जीवन में बड़ा बदलाव ला सकता है